Dear juniors, we shall see how does stock market works with 100% safety. आपके दिमाग में सवाल आता होगा कि जब stock market में काम होता है तो उसमें पूरी सेफ्टी कैसे होती है। लोग अपना पैसा लगाते हैं, कोई शेयर खरीद रहा है, कोई शेयर बेच रहा है, किसी को पैसा मिलना चाहिए, किसी को शेयर बराबर मिलने चाहिए, तो ये सब इतनी सेफ्टी से कैसे होता है? अभी तक आपने बिजनेस देखे होंगे कि लोग जब इकट्ठे होते, बायर सेलर आमने सामने आते हैं, फिर वो गुड्स का ट्रेड करते हैं, तो अगर आप सामान दे रहे हैं तो सामने वाला पेमेंट करेगा और उसमें गड़बड़ हो सकती है। तो फिर करोड़ों का लेन देन बगैर गड़बड़ के कैसे होता है, हम यहाँ पे समझने वाले हैं। आप देखिए, stock market की एनोलॉजी की है मैंने एक ट्रेन की तरह। आप यहाँ पे एक ट्रेन को देख रहे हैं, ये ट्रेन एक पटरी पे चल रही है, उस पटरी पे अलग-अलग डब्बे चल रहे हैं। अब किसी ट्रेन में आप बैठते हैं तो ट्रेन में बहुत सारे पैसेंजर्स होते हैं। अगर आप ये सवाल करें कि ट्रेन में कितने सूटकेस और बैग्स होंगे, मे बी टेन थाउजेंड, लेकिन वो सेफ कैसे रहते हैं? कभी आप सोचेंगे कि टेन थाउजेंड बैग्स और सूटकेस का कौन सेफ्टी रखेगा, तो वो एक ऐसा सिस्टम है जिसकी वजह से वो सेफ रहते हैं। ट्रेन में सब लोग अपना अपना टिकट लेके पैसेंजर बैठे हैं, ठीक है, हर एक के पास अपना सूटकेस बैग, ऐसे तीन लगेज, तीन चार लगेज हो सकते हैं और हर एक क्लाइंट अपने अपने लगेज का ख्याल रखता है। तो यहाँ पे भी सेम बात हो रही है दोस्तों कि ये एक ऐसा सिस्टम है कि हम मान सकते हैं ये जो पटरी चल रही है सेबी है, security exchange board of India, कि किस तरीके से पटरी, ट्रेन सही रास्ते पे चलेगी इसका ख्याल रखता है SEBI, security exchange board of India SEBI, ठीक है। ये एक रेगुलेटिंग बॉडी है और ट्रेन चलती है इस पटरी के हिसाब से। फिर अलग-अलग डब्बे हैं, अलग-अलग जो आप बोगीज देख रहे हैं वो ब्रोकर्स हैं। हर एक ब्रोकर के पास 72 पैसेंजर जैसे ट्रेन में हर एक बोगी में बैठते हैं, वैसे हर एक ब्रोकर के पास अपने अपने नंबर ऑफ क्लाइंट्स हो सकते हैं, थाउजेंड्स, लैक्स जितने भी हों। लेकिन <clears throat> ये जो पैसेंजर ट्रेडर्स बैठे हुए हैं <clears throat> ये अपने अपनी कैपिटल का ख्याल रखते हैं, मतलब अपने अपने लगेज का ख्याल जैसे पैसेंजर ट्रेन में रखता है, वैसे अगर आपने फिफ्टी थाउजेंड जमा किए हैं तो आप फिफ्टी थाउजेंड के अपनी कैपिटल का ख्याल रखोगे। क्या आप ऐसा चाहोगे कि आपके फिफ्टी थाउजेंड घट के फोर्टी या थर्टी रह जाए और आपको ख्याल ही नहीं रहे? तो आप तो अपने कैपिटल का ख्याल रखेंगे ना। अब ये जो पूरी ट्रेन है ये एक्सचेंज है, ट्रेन एक्सचेंज है, stock market एक्सचेंज है। एक्सचेंज मतलब एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पे ब्रोकर, बायर, सेलर सारे मार्केट पर पार्टिसिपेंट आते हैं और अपना काम करते हैं। जैसे आप देखते हैं ना कि सब्जी मंडी होती है, अनाज मंडी होती है, ऐसे पहले शेयर बाजार भी ऐसी फिजिकल मंडी होती थी अलग-अलग शहरों में, लेकिन जब से टेक्नोलॉजी आई तो सब लोग एक साथ एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे काम करते हैं। एक्सचेंजेस में आपको दिखता है BSE, एक एक्सचेंज है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज 1875 से है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, और NSE 1992 से है। आपने स्कीम 92 एक वेब सीरीज का नाम सुना होगा, नहीं हो तो आप गूगल सर्च करेंगे आज। वहां हर्षद मेहता का जो स्कीम था उसके बारे में डिटेल बताया हुआ है। जब वो स्कीम हुआ उसके बाद सेबी को पावर्स दिए गए, एक नया एक्सचेंज बनाया गया। पुराना एक्सचेंज खत्म नहीं कर सकते थे BSE, तो BSE भी काम करता है, NSE भी आज काम करता है, लेकिन NSE को नए सिरे से डिजाइन किया पुरानी सारी कमियों को दूर करके। तो आज आपने देखा how does stock market works with 100% safety. आपका होमवर्क क्या है, आप ये पता करेंगे <clears throat> कि सेबी का फुल फॉर्म क्या है और कौन-कौन से ब्रोकर्स होते हैं, और आप स्कीम 92 देखेंगे। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में। ये लेक्चर आपको कैसा लगा, इस तरह के लेक्चर्स आप पसंद करेंगे, समझ में आता है आसानी से। दोस्तों जूनियर्स आप देखते रहिए, अपने पेरेंट्स के साथ में डिस्कस भी कीजिए। हम बहुत मजे के साथ सीखने वाले हैं। नेक्स्ट वीडियो का इंतजार कीजिए।